कि 14 सितंबर 1949 को भारत की समिदान सबानी हिंदी को संग की राजबासा के रुप में स्विकार किया था इसका 75 साल पूरा हो रहा है और एक प्रकार से हम इस वर्ष राजबासा हिरक जैनती मनाने जा रहे हैं इस 75 साल की यात्रा हिंदी के लिए राजबासा के लिए और हमारी सभी राज़्यों की अपनी अपनी भासाओं के लिए बहुत महयतोपूर्ण रहे हैं हिंदी ने कई उतार चड़ाओ देखे हैं परन्तु आज मैं इस मकाम पर खड़े रहकर निश्चित रूप से कह सकता हूं के हिंदी और किसी अस्थानिय भासा के बीच में कोई स्परधा नहीं है हिंदी एक प्रकार से सभी स्थानिय भासाओं की सखी है एक दुसरे के दो पुरक है चाहे गुजराती हो मराटी हो तेलगू हो मलयालम हो तमील हो या बंगला हो हर भासा हिंदी को मजबूती देती है हिंदी हर भासा को मजबूती देती है और इसलिए आप हिंदी के आंदोलन को ध्यान से देखेंगे तो चाहे राजगोपलाचारी जो महात्मा गांधी हो सरदार वलबाई पटेल हो लाला लजपत्राय हो नेताजी सुभास्चंद्र बोज हो या फिर आचारी क्रिपलाणी हो ये सभी एक प्रकार से नौन हिंदी भासी क्षेत्रों से आते थी और जो समीती बनाई गई वो समीती भी श्री आयंगर और के एम मुंसी के नित्रूतों में बनाई गई थी जीस ने एक हिंदी को राजबासा के रूप में मानेता देना और हिंदी और हमारी बाकी सारी भासाओं को ताकत देने का एक रिपोर्ट हमारी समीदान सभा के सामने रखा था वो दोनों नेता नोन हिंदी बासिक शेत्र से आते हैं और विगत दस साल में मोदी जी के नेत्रुतों में हिंदी को और स्थानिय भासाओं को मदबूत करने के लिए धेर सारा काम हुआ है मोदी जी ने अनेक अंतराष्टिय मंचो पर गवरव पुर्वक हिंदी में संबोधन देकर हिंदी के महतों को नकेवल देश समुचे विश्व के सामने रखने का काम किया है और हमारे देश में हमारी भासाओं के प्रती गवरव के भाव को बढ़ा है ये दस साल में हमने कई सारी स्थानिय भासाओं को मजबूती देने के लिए बहुत प्रयास किया है नई सिक्सा निती में स्री मोदी जी ने प्रत्मिक सिक्सा मात्रु भासा में इसको एक महतोपूल स्थान देकर हमारी सभी भासाओं को और हिंदी को एक नया जीवन देने क काम किया है हमने दस साल के अंदर कंठस्त का टूल बनाया हमने इस दस साल के अंदर चार रिपोर्ट सब्मिट किये और हिंदी को सरकारी कामकाज में प्रमुक्ता से प्रस्ताफित करने का काम हमने किया है आने वाले दिनों में राजबासा विभाग हिंदी से आठवी अनुसुची की सभी भासाओं में अनुवाद का भी एक पोर्टल लेकर आ रहा है जिससे पत्र हो या भासन जिसका अनुवाद बहुत कम समय में Artificial Intelligence का उपयोग करते हुए हम सभी भासाओं में कर पाएंगे मैं मानता हूँ इससे भी हिंदी को और स्थानिय भासा को बहुत मद्बूती मिलेगी और मैं आज फिर से आप सभी को कहना चाहता हूँ हमारी भासा हैं विश्यों की सबसे समरुद भासाओं में है हिंदी ही है जो हम सब को जोडने का काम करती है और सम्विदान सभाकी जो स्पिरीट थी कि एक स्वदेशी भासा में सभी देश के नागरिक एक दूसरे के साथ समवाद करें चाहे हिंदी हो तमिल हो तेलगू हो उजराती हो हिंदी को मजबूत करने से इस सभी भासाओं एक प्रकार का लचिलापन भी आएगा समरुद्धी भी आएगी और एक समाहीत ताके संसकार के साथ सभी भासा है हमारे संस्कूति, इत्यास, साहित्य, व्याकरण और हमारे बच्चों के संसकार को भी आगे बढ़ाएगी अता मैं सभी देश वार्षियों को अपील करना चाहता हूं कि हिंदी दिन पर आईए हम संकल्प करें हिंदी को मजबूत करें हिं को आपका समर्थन करिए फिर से एक बार आप सभी को हिंदीर दिन की बहुत-बहुत सुपकामना है आए हम राजभासा को मद्बुत करें बंदे मातों